कॉंग्रेस पार्टी के रास्ट्री अध्यक्ष राहूल गांधी के इस्तीफे और इस्तीफ़ वापसी को लेकर चल रही अटकलों पर बुधवार को खुद राहूल ने विराम लगा दिया रहूल ने पहली मीडिया के सामने और फिर ट्विटर पर साफ कर दिया कि वे अब कॉंग्रेस के रास्ट्री अध्यक्ष नहीं हैं रहूल गांधी ने कहा कि CWC यानि कॉंग्रेस वरकिंग कमेटी ही तै करेगी कि कॉंग्रेस का अगला अध्यक्ष कौन होगा राहुल ने कहा कि पार्टी को बिना किसी देर के जल्द ही नए अध्यक्ष का चुनाओ करना चाहिए राहुल ने ये भी साफ किया कि वे अध्यक्ष की चैन प्रक्रिया में कहीं भी शामिल नहीं है राहुल ने कहा कि वे अपना पहला ही स्तीफा दे चुके हैं राहुल ने इसके बाद ट्वीटर पर भी अपने इस्तीवे की जानकारी दी है इसके बाद जानकारी के मुताविक फिलाल वरिस्ट कॉंग्रेसी नीताव मोतिलाल वोरा को अंत्रेम अध्यक्ष बना दिया गया है और नए अध्यक्ष की तलाश शुरू हो गई है